हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। और थंबनेल देख के पता चल ही गया होगा कि आज हमारी रेसिपी में क्या बनने वाला है। आज है संडे और संडे के दिन बारिश, संडे वाले दिन सब घर में होंगे और घर वालों की एक ही इच्छा, बारिश के मौसम में पकोड़े खाने हैं और पकोड़े वो भी नए टाइप में और kurkure Wale pakode. तो मैं आज बनाऊंगी Kam chijo में टेस्टी वाले पकोड़े। चलिए बनाते हैं, शुरू करते हैं हम अपनी रेसिपी बनाना। चलिए चलते हैं। तो मैंने ले लिया है ये साग। हमारे यहाँ पे इसको साग बोलते हैं। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ पे ये इसको क्या बोलते हैं। तो मैंने इसको छाट के धो करके कटिंग करके मैंने साइड में रख लिया था। ये देखिए, अब हम एक बड़े से बर्तन में इसको डाल देंगे और इसको पकोड़े के लिए इसको तैयार करेंगे। मैं इसको चावल के आटे में बनाऊंगी, आप चाहे तो बेसन में भी बना सकते हैं। मैं इसको चावल के आटे में, ये कुरकुरा बनता है और बड़ा ही टेस्टी बनता है। तो मैं इसमें चावल का आटा डाल दूंगी। मेरे साग बहुत ही कम है, इसलिए मैं छोटी सी कटोरी की आधी कटोरी ही इसमें चावल का आटा डालूंगी। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से डाल लीजिएगा। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और क-, आप चाहे तो कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे लाल मिर्च डालूंगी, आप चाहे तो कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम डाल देंगे हल्दी और इसको थोड़ा सा पानी डाल के, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसमें लस, बारीक कटी हुई लहसुन भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रखें, एक साथ इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाना है और इसको मिक्स करते जाना है। हाँ, अच्छे से हाथों से इसको मिक्स करना है। ये देखिए, मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, और दूसरी साइड मैंने गैस पर कढ़ाई बिठा दी है गर्म होने के लिए। ये देखिए, मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसको, ये देखिए, कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है। मैं इसमें तेल डाल दूंगी। मैंने इसमें तेल डाल दिया है। अब तेल गर्म हो जाए तो एक एक करके हम इसमें पकोड़े डाल देंगे। पकोड़े मैं थोड़ा सा चपटा चपटा डालूंगी। ये चावल के आटे के पकोड़े हैं तो इसको गोल गोल नहीं डालूंगी। मैं मीडियम साइज के पकोड़े बनाऊंगी और थोड़ा सा चपटा कर करके। गोल गोल बनाएंगे तो अंदर कच्चा कच्चा रह जाएगा, अंदर से कुरकुरे नहीं होगा। मैं इसको चपटा चपटा बनाऊंगी तो अंदर से भी ये कुरकुरा हो जाएगा। ये देखिए, मैंने एक एक करके डाल दिया था। ध्यान रखिए, इसको बिल्कुल ही हल्के आंच में पकाना है और एक साइड थोड़ा सा ब्राउन होने के बाद इसको पलट देना है दूसरे साइड होने के लिए।
ऐसे ही धीमी आंच में इसको पकाना है और धीरे धीरे कर इसको दोनों साइड ऐसे उलट पुलट करके इसको धीमी आंच में पकाना है। बिल्कुल धीमी आंच में पकाने से ही ये कुरकुरा बनेगा और टेस्टी बनेगा। ये देखिए, ये ब्राउन हो चुके हैं हमारे, अच्छे से ब्राउन भी हो चुके हैं और अंदर से कुरकुरे भी हो चुके हैं ये पकोड़े हमारे। अब हम इसको एक एक करके निकाल लेंगे। एक एक करके हम निकाल लेंगे। ये देखिए, ये ये पकोड़े बड़े ही टेस्टी लगते हैं खाने में, जो अंदर से भी कुरकुरे हो चुके हैं और बाहर भी कुरकुरे हो चुके हैं। ये इसको आप चटनी के साथ भी खा सकते हैं या सॉस के साथ भी खा सकते हैं। हमारे पकोड़े बन के बिल्कुल रेडी हैं। तो आपको अगर हम मेरे pakode ki recipe अच्छी लगे, kurkure Wale pakode ki recipe अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। बाय।